Morning and assalamu alaikum upper KG. How are you all? I hope you all will be fine. बच्चों आज है मंगल 15 दिसंबर 2020 और आज हमारा उन्वान है रीडिंग, जिसमें हम आपका फेवरेट रीडर आओ नहालो की रीडिंग करेंगे और हमारा रीडर धनक इसकी हम रीडिंग करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे? फोनिक्स। अलिफ आ, अलिफ मद आ, बे ब, पे प, ते त, टे ट, से स, जीम ज, चे च, हे ह, खे ख, दाल द, डाल ड, ज़ाल ज़, रे र, ड़े ड़, ज़े ज़, ये य, सीन स, शीन श, साद स, ज़ाद ज़, तोए त, ज़ोए ज़, आइन अ, गाइन ग, फे फ, काफ क, काफ क, गाफ ग, लाम ल, मीम म, नून न, वाव व, हे ह, हमज़ा अ, ये य, ये य। जी अपर के जी, अब मैं आपको पढ़ाऊंगी ज़राए आमदोरफ्त, मतलब आमदोरफ्त के ज़राए, जिसके ज़रिए हम सफ़र करके एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। अब हम सफ़र किन किन चीज़ों से करते हैं वो मैं आपको बताऊंगी। ये देखें, ये किसकी पिक्चर है? कार। और ये वैगन, हवाई जहाज़, साइकिल और रेलगाड़ी। ये होते हैं ज़राए आमदोरफ्त। दोबारा पढ़ते हैं, कार, वैगन, साइकिल, हवाई जहाज़ और रेलगाड़ी। जी बच्चों, अब आप जल्दी से रीडर धनक का पेज नंबर 16 ओपन करें। ये देखें क्या लिखा हुआ है, सीन। सीन आप ब्लॉक में लिखेंगे पेंसिल से, ठीक है। अपनी पेंसिल्स भी उठाएं। सीन के साथ ये क्या है, बड़िए। सीन बड़िए से बे सेब। दोबारा पढ़ें, सीन बड़िए से बे सेब। दोबारा सीन लिखें, सीन बे सब, जे छोटी है जी, क्या बना? सब्जी। सीन बे सब, जे छोटी है जी, सब्जी। सेब, सब्जी। अब दोबारा लिखें सीन।
सीन वाव सू रे जिम रज। ये देखें, सूरज। दोबारा पढ़ते हैं। सीन वाव सू रे जिम रज, सूरज। अब हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वर्ड। ये देखें, सीन के साथ ये क्या है? अलिफ। सीन अलिफ सा, सीन चे सच, सीन नून सुन, सीन बे सब, सीन रे सर, सीन वाव सो। ये नीचे वाले वर्ड्स हमने नहीं पढ़ने, ठीक है। अब हम दूसरे पेज की तरफ चलेंगे। ये देखें बच्चों, ये है शीन। अब हम पेंसिल से ब्लॉक्स में शीन लिखेंगे, जिस तरह हमने सीन लिखा था। शीन के थ्री डॉट्स लगाएंगे। शीन ते रे शुतर, मीम रे गाइन मोर। क्या होता है? ये देखें, शीन पेश तेरे तर शुतर, मीम पेश रे गाइन मोर, शुतर मोर। अब हम दोबारा शीन लिखेंगे। शीन के साथ देखें क्या है? बढ़िए। शीन बढ़िए शे रे शेर। शीन बढ़िए शे रे शेर। शीन लाम शल जीम मीम जम, शलजम। शीन लाम शल जीम मीम जम, शलजम। अब हम नेक्स्ट वर्ड पढ़ेंगे। ये देखें, शीन अलिफ शाह, शीन रे शर, शीन लाम शल, शीन बे शब, शीन काफ शक, शीन वाव शो। ये नीचे वाले वर्ड्स हम नहीं पढ़ेंगे, ठीक है, सिर्फ हम यहीं तक पढ़ेंगे। और अब हम पढ़ेंगे आपका फेवरेट रीडर आओ नहा लो। जी प्यारे बच्चों, आओ नहा लो का जो हमारा पहला हमारी पहली कहानी थी मुन्ने के बहाने, आज हम उसका आखिरी पेज पढ़ेंगे। मुन्ने ने सौ बहाने बनाए, ठीक है ना, लेकिन एंड में उसको मुर्गी खानी पड़ी। जी जोड़ करते हैं। मीम पेश नून मुन, नून बढ़िए ने, मुन्ने, काफ वाव को, मुन्ने को, मीम रे मुर, गाइन छोटिए की मुर्गी, खे अलिफ खा। देखें दो चश्मी है, जब काफ के साथ मिल जाए तो क्या बन जाता है? खे। खे अलिफ खा, नून छोटिए नी, खानी, पेड़े छोटी ड़ी पड़ी। ये देखिए मुन्ने के साथ टॉफ़ी भी पड़ी है, उसकी मम्मा ने वादा किया था ना, अच्छा भाई टॉफ़ी खा लेना, पहले ये थोड़ी सी मुर्गी तो खा लो। अब देखें हैप्पी होके मुन्ना मुर्गी भी खा रहा है, इस शर्त पर कि वो बाद में टॉफ़ी खाएगा, इसलिए मुन्ने को मुन्ने को मुर्गी खानी पड़ी। जी बच्चों, आज हमारी पहली स्टोरी कंप्लीट हो गई है। आज हम इसकी रिवीजन करेंगे और उसके मुश्किल वर्ड्स की रीडिंग करेंगे।
ये देखें क्या लिखा हुआ है। खे अलिफ खा, हमजा वाव ओ खाओ, पेवा पूछ, छे अलिफ छा पूछा, बे ये बी, जीम बीज, खे अलिफ खा, लाम वालो खा लो, टे अलिफ टा, फे छोटी फी टॉफी, अलिफ मीम अम, रेवा रू, दाल अमरूद, नून है ये, नून गुन्ना नहीं, ठीक है। फिर है गाफ वा गो, शीन ते गोश्त, हे डाल हड, डाल छोटी है डी हड्डी, अलिफ छे अच्छे, अलिफ छा अच्छा, फेरे फिर। ये इसके साथ ही हमारा रीडर आओ नहा लो ख़त्म हुआ। अब आप लोग जल्दी से अपनी वर्क बुक का नेक्स्ट पेज ओपन करें और टीचर को लिख के चेक करवाएं। अल्लाह हाफिज़ बेटा, अपना ख्याल रखिएगा।